दोस्तों स्वागत है आपका Legend Of Xianwu के एक और शानदार नॉवेल एक्सप्लेन वीडियो में। और ये एपिसोड बार होने वाला है क्योंकि शुरुआत में ही किंग यंग सेक्ट मास्टर का या फिर कह लो लीडर का फट जाता है, क्योंकि उसने जीते जी एल्डर को ये चैन पर ट्रांसफर होते हुए देखा है। और फाइनली दिमाग में वो बात प्रोसेस होने के बाद वो बोलता है ये चैन तुम जहाँ। ये चैन कहता है क्या मैटर है, मुझे देखकर खुश नहीं हो क्या यार, ऐसा लग रहा है कि आप मेरा रेपुटेशन किंग यंग एल्डर से कई गुना ज्यादा हो गया है। जहाँ डरे हुए मास्टर कहता है क्या चल रहा है, आखिर मास्टर कहाँ है, आखिर वो लोग लौटे क्यों नहीं। जहाँ पे ये चैन स्माइल करता है और भाई वो स्माइल काफी है किसी का भी फाड़ के रखने के लिए। लेकिन ये चैन मास्टर का और फाड़ता है कह के कि जैसे कि तुम सोच रहे हो हाँ मास्टर मुसीबत में पड़ गया है और वो बात सही है, लेकिन चिंता मत करो वो लोग अभी भी जिंदा है, बस उनके कल्टीवेशन को तबाह कर दिया गया है। जो सुन के सेक्ट मास्टर कहता है इम्पॉसिबल है, तुम एल्डर से भिड़ नहीं सकते हो। जहां लिंगर कहती है गोंगसुन जी तुम सालों पहले अंधे हो चुके हो, जो तुमने ये चैन को डीमन फ्रेम किया और उसके भी ऊपर उसे मारना चाहा, लेकिन क्या तुम्हें पता भी है वो सिर्फ सर्वाइव ही नहीं किया बल्कि वो अभी एक होली लॉर्ड भी है, साथ ही हैंगियो सेक्ट लीडर भी, और साथ ही उसने साउथर्न मैजोन फोर्सेस को भी यूनिफाई किया और उसके अभी एक कमांड काफी है सीधा किंग यंग सेक्ट को खत्म करने के लिए। तभी सेक्ट मास्टर सबको देखकर बोलता है तुम हैंगियो सेक्ट का एल्डर हो और साथ ही यहाँ हैंगटियन भी मौजूद है और बाकी सारे क्वाशी हेवन रियल्म एक्सपर्ट जो एल्डर को किसी भी मुकाम पर हरा सकता है और वो लोग इतना ताकतवर है। सो क्या ये चंद जो बोल रहा है वो सच है? और फिर एल्डर का और ज्यादा फटता है और वो बोलता है तो गार्ड को और बाकी सबको कुछ फील क्यों नहीं हुआ। और फिर चिल्लाने वो लगता है कि गार्ड एनिमी मार डालो इन्हें। जो देखकर सीनियर संगटोंग कहता है कि गला फर के कोई फायदा नहीं है, मैंने ऑलरेडी बैरियर सेट किया, सो कोई तुम्हें सुन नहीं सकता, ना ही कोई तुम्हें बचाने आने वाला है। जहां मास्टर कहता है फिर भी तुम सब भी वापस नहीं जा पाओगे क्योंकि अजीब नोटिस करते ही किंग यंग 9 डिवीजन आर्मी इकट्ठा हो जाएंगे और king young combination array perform करेंगे जिससे तुम बच नहीं पाओगे। तभी झोवाओ के ओर इशारा करके ये चन कहता है वो लोग तुम्हारा नहीं सुनेंगे बल्कि वो लोग इसे सुनना पसंद करेंगे। और फाइनली झोवाओ चेहरा दिखाता है और बोलता है master long time no see. तभी झोवाओ को देखकर मास्टर को बहुत गुस्सा आता है और उसे वो गद्दार वगैरह वगैरह बोलने लगता है, लाइक तूने सेक्ट को धोखा दिया, एनिमीज को लेके आया। जहां झोवाओ बोलता है धोखा हाँ नहीं मास्टर आप गलत हो, क्योंकि किंग यंग को प्रोटेक्ट करने के लिए मैं अपनी जान भी दे सकता हूं, लेकिन क्या तुम दे सकोगे? असलियत में बात यह है कि आपने मेरा विश्वास को तोड़ा आपके तुच्छ फायदा के लिए, आपने काउंटलेस डिसाइपल का बलि चढ़ाया और वो आप ही थे जो सारे राक्षस को पनाह दिया। और क्या आप जानते हो जब मैंने शूनर की ह्यूमिलिएट होते हुए देखा लुओ हुओ से, तो मैंने आपको कितना हेट किया। और फिर जोवाओ रेज में चला जाता है और बोलता है कि उसी मोमेंट से इस जोवाओ को बस अब से बदला चाहिए। लेकिन उतने में ही मास्टर स्वॉर्ड लेकर जोवाओ के ऊपर कूद पड़ता है और बोलता है गद्दार, आज तो मैं तुझे मार डालूंगा। लेकिन जोवाओ को प्रोटेक्ट करने के लिए पीछे से दो दो सीनियर आते हैं और सेक्ट मास्टर की गंदी तरह पिटाई करता है, जहां एक एक एल्डर के मुंह से ही मास्टर दीवार से जाके टकराते हैं और ब्लड वोमिट करने लगता है। और फिर बाकी सीनियर मास्टर का गला घोटने लगता है और जो देखकर जोवाओ को दया आता है सो वो उन्हें रोकने कहता है। और फिर वो आगे बोलता है कि आफ्टर ऑल वो मेरा टीचर है और टीचर का एक दिन बाप का लाइफ टाइम, सो उसे प्लीज मत मारो, उसे माफ कर दो, मैं आपके हर बात मानूंगा। जो सुनकर ये चैन बोलता है ओके, तो फिर उसे हमेशा के लिए प्रिजन पर डाल दो और ध्यान रखो कि किंग यंग के कोई भी उसे मिल ना पाए। तभी ये चैन जो किया उसके लिए जोआ इमोशनल होता है और उसे thanks बोलता है। चाहे ये चैन कहता है कि देख भाई, अभी तुझे सेक्ट लीडर की जिम्मेदारी भी निभाना है, जहां 6 डिवीजन चीफ और लुओ हुआ तुम्हारे रास्ते की दीवार होंगे, सो तुम्हें खुद को तैयार रखना चाहिए, ना कि किसी भी सिनेरियो में तुम्हें नरम पड़ना चाहिए। चाहे जोआ कहता है हाँ मैं समझ गया। तभी बैरियर को देखने को मिलता है जिसके कारण अंदर क्या हो रहा है बाहर किसी को मालूम नहीं। लेकिन तभी बाहर डिवीजन चीफ पहुंच जाता है क्योंकि डिवीजन चीफ ऑलमोस्ट सैक के सारे मिलिट्री पावर्स को कंट्रोल करते हैं और आज सबके सब वहां पहुंच चुके हैं और सारे के सारे चीफ को देखकर बाकी एल्डर कहने लगते हैं आखिर आज चल क्या रहा है। तभी एक एल्डर ग्रीटिंग के साथ चीफ को कहता है कि चीफ फाइनली आप लोग आ गए हो, आज अचानक 9 एल्डर्स आए एक मिस्ट्रियस पर्सन के साथ जिनका चेहरा देखने नहीं मिला और मैंने सोचा कि देखने में उसको पहचान लूंगा, लेकिन तभी एल्डर ने सारे एल्डर को बाहर जाने को कहा सिवाय सेक्ट मास्टर के। और चीफ आप आज एल्डर के अजीब बिहेवियर इस बैरियर से ही पता लगा सकते हो और मैंने आपको इसीलिए बुलाया क्योंकि मुझे लगा आज कुछ तो बड़ा होने वाला है। चाह चीफ कहता है हमें इस मैटर के बारे में पता है, आपने अच्छा काम किया और जबकि सभी चिंतित हो इसीलिए हम यहाँ वेट करेंगे तो कुछ डिसीजन ले लेंगे सेक्ट मास्टर बाहर आने तक। और तभी बाकी लोग नोटिस करने लगते हैं कि बैरियर हट रहे हैं, सो वो कहते हैं कि लगता है कि मास्टर बाहर आने वाला है और यप ऐसे ही होता है। लेकिन मास्टर के भेज पर ये चैन और बाकी सब बाहर आने लगते हैं, वो भी मस्त एंट्री मार के और सबको ग्रीट करता है। और फिर डिवीजन चीफ को देखकर ये चैन बोलता है OMG, यहाँ तक डिवीजन चीफ भी यहाँ है, ये तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर से सबको बुलाना पड़ता। तभी सभी लोग झोवाओ को देखकर बोलने लगता है क्या वो झोवाओ नहीं है, क्या सेक्ट मास्टर आज झोवाओ को लेकर कुछ अनाउंसमेंट करने वाला है। चाहे कुछ डिसाइपल कहने लगते हैं कि क्या उसने सेक्ट नहीं छोड़ा था, आखिर क्या चल रहा है। सो एल्डर बहुत लेट आने का कारण क्या यही है कि एल्डर झोवाओ को ढूंढ रहे थे। तभी एल्डर के भेज पर झोंगजियान ये चैन को आहिस्ता कहता है कि वो पर्सन जो अभी अभी बोला उसके बारे में होंगचन शुए भी मेंशन किया था, उसका नाम है चैन ही और वो ऑलमोस्ट सारे किंग यंग फोर्सेस को कंट्रोल करता है और ऊपर से वो लुओ हाओ की भी बहुत करीब है। चाहे ये चैन कहता है यप। तभी एक एल्डर पूछता है कि सेक्ट लीडर ने झोवाओ को ढूंढा कि आपके इरादा उसे होली सन बनाना है।
तभी उस पर्सन पर दूसरा पर्सन यानी चीफ भड़क जाता है और बोलने लगता है कि उसका क्या क्वालिफिकेशन है जो वो होली सन बनेगा, ऊपर से वो कितने टाइम से सेक्ट में नहीं था। जहां वो एल्डर बोलता है कि लुआ हाओ मर चुका है और होली सन की जगह बहुत टाइम से खाली है और जुआ हाओ एक टाइम पर किंग योंग का टॉप डिसाइपल हुआ करता था और एंसेस्टर इनक्यू का डिसेंडेंट भी, सो मेरे हिसाब से वो क्वालिफाइड है होली सन बनने के लिए। जो सुनकर एल्डर उस एल्डर पर गुस्सा होता है, लेकिन तभी ये चैन भी लाइक साइलेंस, और फिर आगे वो कहता है कि ऊपर वाला हम पर रहम दिखाया जिसके कारण एल्डर्स को एंसेस्टर इनक्यू की डिसेंडेंट जोआओ उन्हें मिला, और इस बारे में मैंने एल्डर से अच्छे से डिस्कस किया, जिसके बाद मैं कहना चाहता हूं कि मैं अब से सेक्ट लीडर नहीं रहा क्योंकि आपसे मेरा सक्सेसर जोआओ किंग यंग सेक्ट का 9th generation leader होगा आप सबके लिए। जो सुनकर किंग यंग सेक्ट के लोगों का होश उड़ जाते हैं और वो कहने लगते हैं कि मेरा तो पल्ले नहीं पड़ रहा कि सेक्ट लीडर अपना पोजीशन कैसे जोआओ को दे सकता है जबकि वो अभी अपने प्राइम पर है और traditionally sect leader holy son ही बनते हैं। जहां कोई और कहता है कि मैं ब्लड शेड को महसूस कर सकता हूं, कुछ तो अजीब है। और फिर एल्डर का रिएक्शन देखने को मिलता है जहां वो कहता है क्या चल रहा है, आखिर सेक्ट लीडर और एल्डर ने अचानक ये डिसीजन क्यों लिया। जहां चिप कहता है कि सेक्ट लीडर ये नहीं हो सकता, जहां ये चन कहता है क्या, और तभी चिप कहता है कि सेक्ट लीडर जोआओ के क्वालिफिकेशन के परवाह किए बिना पिछले लीडरों ने होली सन के रूप में शुरुआत की और डिकेडों तक ट्रायल सहन किया, और जब तक उन्हें सेक्ट के ऑलमोस्ट सभी लोगों ने एक्सेप्ट नहीं कर लिया और तभी एक लीडर को यूनिवर्सल रिस्पेक्ट मिल सकता है, लेकिन आपके ये अजीब डिसीजन सेक्ट को डिसएडवांटेज में डालेगा। जहां तभी जोआओ चीख कर कहता है कि चैन ही क्या तुम फॉर्मर लीडर और एल्डर के डिसीजन के खिलाफ जाना चाहते हो। जहां चीफ कहता है कि तुम कौन होते हो एंसेस्ट्रल रूल को डिफाइन करने वाला, मैं फर्स्ट डिवीजन कमांडर हेड होने के नाते इसे फर्स्ट अपोज करता हूं और मुझे यकीन है बस मैं ही नहीं बाकी चीफ डिसाइपल भी इसके खिलाफ होंगे। जहां तभी कुछ डिसाइपल का रिएक्शन देखने को मिलता है जहां वो लोग कहने लगते हैं कि चैन ही सही है और जबकि सभी इसके खिलाफ तो इस मैटर को चेंज किया जाना चाहिए। तभी जैसे ही सभी लोग अपोज करने लगते हैं तभी झोंगजियान चीफ के ऊपर कूद पड़ता है और ऑन the spot he shot से उसे लेटा देता है, जो देखकर सबके सब दंग रह जाते हैं और कहने लगते हैं चिप तो मर चुका है लेकिन वो तो वॉइड रिफाइनमेंट रियल्म पीक पर था, और वो सोचकर सबके मन में डर बैठ जाता है। और उसी वक्त झंगजियान कहता है कि अपोज करने वाला और कोई है क्या, जहां सभी लोग शांत होकर न्यू सेक्ट लीडर को ग्रीट करने लगते हैं, वो भी ऑसम वे से, जो कि आप देख सकते हो, और वो तमीज से एकदम ग्रीट करने लगते हैं जो देख ही सकते हो। तो बाय, मिलते हैं अगले एपिसोड में क्योंकि ये एपिसोड यहाँ पर खत्म होता है। तो जाओ अभी कुछ और देख लो और प्लीज मेंबर बन जाओ हमें सपोर्ट करने के लिए।